नमस्कार दर्श न्यूज देख रहे हैं आप मैं हूँ दिव्यान्सू राजभवन और सिक्षा विभाग में तनातनी की जो खबर चल रही थी अब वह तनातनी काफी बढ़ गई है जी हाँ बिहार में एक बार फिर से सिक्षा विभाग और राजभवन आमने सामने हो गए है सिक्षा विभाग के अपर मुख्ष सचिव केके पाठक और बिहार के राजजपाल राजेंद्र विश्वनात आरलेकर के बीच ठन गई है दरसल हुआ ये था कि सिक्षा विभाग ने सभी विश्विद्याले के कुलपतियों को बुलाया था बैठक तीकल केके पाठक ने अलिया था अब जो खबर आ रही है कि सिक्षा विभाग यानि केके पाठक ने बड़ी कारवाई किये है जितने भी कुलपति नहीं आये थे सबसे सोकोज मागा गया है सपष्टिकरन मागा गया है कि आप बैठक में क्यों नहीं आये साथी सभी विश्विद्याले के एकाउ को फ्रीज कर दिया गया है सिक्षा विभाग द्वारा जो सचिव हैं सिक्षा विभाग के बैदनात यादव ने ये पत्र जारी किया है जिसमें सभी विश्विद्याले के एकाउंट को फ्रीज करने का आदेश दिया गया है आपको बता दें कि ये कुलपती अपने मन से ब इक्षा विभाग ने कारवाई की है और सभी कुलपतियों से सौकोज मागा गया है इस पश्टिकरन मागा गया है कि आप बैठक में हिस्सा क्यों नहीं लिए क्यों नहीं आये आप बैठक में जबकि केके पाटक ती अध्यक्षता में कल बैठक हुई थी सभी कुलपतियों की सभी विश्विद्याले के कुलपतियों को बुलाया गया था बैठक के लिए लेकिन उस बैठक में कोई भी कुलपती नहीं आए किसी भी विश्विद्याले के कुलपतियों ने उस बैठक में हिस्सा नहीं लिया सिर्फ जो खबर आई थी कि एक विश्विद्याले के कुलसचीव ने उस बैटक में हिस्सा लिया तो उस एक विश्विद्याले के कुलसचीव को छोड़ दिया गया है उसे एक विश्विद्याले को छोड़ दिया गया है केके पाठक ने बड़ा एक्षन लिया है और फिर से एक बार बिहार में राजबवन और सिक्षा विभाग आमने सामने हो गए हैं राजबवन और सिक्षा विभाग के बीच ठन गई है एक बार फिर से आपको याद होगा महाकटबंदन की जब सरकार थी उस वक्त भी एक मामला आया था जिसमें राजभबन और सिक्षा बिभाग के बीच तनातनी हो गई थी दोनों के बीच काफी दूरिया बढ़ गई थी और काफी तल्क तेवर थे दोनों की तरब से और एक बार फिर से बिहार में ऐसा ही हो रहा है जिससे राजनितिक पारा भी जो है वो चड़ गया है हलांकि अभी किसी नेता का बयान नहीं आया है इस पर लेकिन जाहिर है कि राजनिती जरूर होगी इस पर और बयान बाजियों का दौर भी जारी रहेगा और अभी सुरू नहीं हुआ है लेकिन सुरू हो जाएगा तो फिर चलता रहेगा अब देखना होगा कि नितीज क्या पिछली बार की तरह भी इस बार भी इसमें बीच बचाओ करेंगे और इसमें मध्यस्ता करेंगे और दोनों के बीच सुला करवाएंगे ये देखने वाली गे थी केके पाठक की दक्षता में वो बैठक होई थी जिसमें सभी कुलपतियों को बुलाया गया था लेकिन एक भी कुलपती उसमें नहीं पहुँचे सिर्फ एक विश्विद्याले के कुलसचीव ने उस बैठक में हिस्सा लिया जिसके बाद आज बड़ी कारवाई हु एकाउंट को फ्रीज कर दिया गया है ना ही निकासी होगी ना ही उसमें जमा ही होगा कोई रासी जमा नहीं की जाएगी साथी निकासी पर भी रोक लगा दी गई है एकाउंट को ही फ्रीज कर दिया गया है उदर सिक्षकों के टाइमिंग को लेकर बबाल जारी है कल दो पत जारी हुई जिसमें पहले वाले चिट्टी को फरजी बताया गया कहा गया कि ऐसी कोई चिट्टी सिक्षा विभाग ने निर्गत नहीं की है तो उसमें भी अब confusion है सिक्षा विभाग के फरजीवाडे में सिक्षा एक तरह से फस रहे हैं क्योंकि सिक्षकों को पता नहीं कि कौन सी चिट्टी फरजी है उस पर भी सियासी बवाल जारी है साथी अब नया मामला सामने आ गया है जिसमें राजबवन और सिक्षा विभाग के बीच ठन गई है तो देखते जाईए अब होता है क्या ताजातरीन खबरों का सिल्सला लगातार जारी है देखते रहें दर्श